Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं SSC MTS भर्ती 2021-22, मतलब इसका जो रिजल्ट है उसके बारे में। तो दोस्तों, आप सभी को बता दें, अगर आप लोग SSC MTS staff selection commission multitasking staff की भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप SSC CHSL की तैयारी कर रहे हैं, CGL की तैयारी कर रहे हैं, या फिर CPO के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, SSC JE की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कहने का मतलब सीधा सीधा है कि अगर आप SSC के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तो क्योंकि इस SSC से रिलेटेड कोई भी अपडेट क्लास PDF होती है सबसे पहले हम आपके लिए लेकर आते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और दूसरी बात, अगर आपका कोई भी किसी प्रकार का क्वेश्चन है, बहुत सारे स्टूडेंट के क्वेश्चन होंगे, अगर आपका क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, विद इन फाइव मिनट्स आपके कमेंट का आंसर दे दिया जाएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं क्या SSC MTS का रिजल्ट कब आने वाला है, इसका रिजल्ट क्या होगा, कितने अभ्यर्थी पास होंगे, कट ऑफ इसके बारे में क्या रहने वाली है। तो प्रीवियस ईयर की बात बात, बात कर लें दोस्तों, तो मैंने यहाँ पर आपके लिए इस स्क्रीनशॉट भी डाला है। बात करें प्रीवियस ईयर की, तो प्रीवियस ईयर में इतने अभ्यर्थियों को पास किया गया था EWS category सहित, SC ST OBC EWS category और जनरल कैटेगरी के सहित, ठीक है। इसी तरीके से ये 18 से 25 का ग्रुप रखा गया था, जबकि ये 18 से 27 का ग्रुप रखा गया था। इस बार जो SSC MTS का रिजल्ट है वो जनवरी महीने में आने की 99% संभावना है। जनवरी महीने के मिड तक आपका रिजल्ट आने वाला है एक तरीके से। तो दोस्तों बात करें, क्योंकि ये भर्ती अब इनको कंप्लीट करनी है और ये पुरानी वाली SSC MTS की भर्ती आने वाली है नेक्स्ट, क्योंकि कैलेंडर जारी हो गया है SSC SSC का, तो वो नेक्स्ट भर्ती भी इन्होंने इनको करवानी है। तो पुरानी भर्ती को तो इनको कंप्लीट करना ही पड़ेगा। तो जनवरी में आपका रिजल्ट एक तरीके से आने वाला है, आप लोग बेफिक्र हो जाइए। कितने स्टूडेंट इसमें पास होने वाले हैं तो एक्सपेक्टेड मैं आपको कट ऑफ बता देता हूँ कितनी कट ऑफ इसके अंदर जा सकती है। सबसे पहले अगर हम बात करें एक्स सर्विसमैन की, तो एक्स सर्विसमैन की लगभग लगभग फोर्टी फोर्टी से फोर्टी टू के करीब आपकी कट ऑफ टायर वन के एग्जाम की रहने वाली है। देखिए स्टेट वाइज कट ऑफ तो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस कर लेंगे। आप लोग कमेंट में बता दीजिएगा किस स्टेट की कट ऑफ आपको बताई जाए, तो उसे भी हम लेकर आ जाएंगे, ठीक है। और एक्स सर्विसमैन की इसके बाद बात करें जनरल कैटेगरी की, तो जनरल कैटेगरी जिनका स्कोर सेवेंटी फाइव प्लस बन रहा है वो स्टूडेंट एक तरीके से अपने आप को श्योर मान सकते हैं। जो लोग बोल रहे हैं कि साठ पे हो जाएगा, तिरसठ पे हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। लगभग लगभग सेवेंटी फाइव प्लस आपका स्कोर होना चाहिए तो आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा। इसी तरीके से बात करें EWS की, तो EWS के अंदर आपका स्कोर कम से कम सेवेंटी टू के करीब या प्लस होना चाहिए। दो तीन नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, जो भी मैं आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता रहा हूँ उसमें।
क्लियर है दोस्तों। इसके बाद बात करें हम ओबीसी कैटेगरी के लिए, तो ओबीसी कैटेगरी के लिए आपका स्कोर कम से कम सेवेंटी के करीब, सेवेंटी में दो ऊपर या नीचे होना चाहिए। ओबीसी कट ऑफ ऊपर भी जा सकती है, नीचे भी जा सकते हैं ईडब्ल्यूएस के, ठीक है। तो उसमें डिफरेंस दो तीन नंबर का देखने को मिल सकता है। इसके बाद बात करें एससी कैटेगरी की, तो एससी कैटेगरी कट ऑफ जिन स्टूडेंट का स्कोर पैंसठ के करीब भी है वो स्टूडेंट इसको क्वालिफाई करने में सफल हो सकते हैं। इसके बाद एसटी कैटेगरी की बात करें तो आपका साठ के करीब आपका स्कोर बहुत अच्छा स्कोर माना जा सकता है। पीडब्ल्यू पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए, तो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए बात करें, यहाँ पर अगर जनरल ओवरऑल कट ऑफ की बात करें तो यहाँ पर आपका स्कोर कम से कम 67 के करीब होना चाहिए, तो आप इसको क्वालिफाई कर जाएंगे। तो दोस्तों अलग अलग जो एज ग्रुप है उसके हिसाब से अठारह से सत्ताईस, अठारह से पच्चीस, उनके हिसाब से भी हम देख लेंगे। लेकिन कुल अभ्यर्थी कितने पास होंगे, तो लगभग लगभग एक लाख के करीब स्टूडेंट इसके अंदर टायर वन के एग्जाम में क्वालिफाई करने वाले हैं, जो कि टायर टू एग्जाम के लिए डिस्क्रिप्टिव पेपर के लिए जाने वाले हैं। तो दोस्तों ये रही आज की आ, आ, पूरी इन्फॉर्मेशन। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये cut off expected cut off बताई गई है, रिजल्ट जल्द ही जारी होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत, टेक केयर, बाय बाय।